नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता sanskriti IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा चर्चा का विषय है वह है havana syndrome. अब देखिए, havana syndrome जो है अब तक की एक रहस्यमयी बीमारी बना हुआ है। साथ ही साथ इसके जो रोगी हैं उनके लिए कोई उपचार हेतु कोई भी विशिष्ट पद्धति या कोई मेडिसिन अभी तक उपलब्ध नहीं हुई है। देखिए, अभी जो है हाल फिलहाल में ये जो है न्यूज़ चैनल्स में जो न्यूज़पेपर्स की हेडलाइन है उसमें ये सिंड्रोम जो है लगातार बना हुआ है। ये अभी चर्चा में क्यों है, इसका नाम जो है havana syndrome क्यों पड़ा, इसके लक्षण क्या हैं, ये सब हम यहाँ पर विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं ये अभी चर्चा का विषय क्यों बना हुआ है। जो अमेरिकी दूतावास हैं, जो अलग-अलग हमारे देशों में अमेरिका के जो दूतावास होते हैं, वहाँ पे जो अधिकारी रहते हैं उनमें जो है पिछले कुछ सालों से एक बीमारी देखी जा रही है, रहस्यमय बीमारी, जिसे नाम दिया गया है havana syndrome. और अभी ये इस टाइम पे न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि ऐसा अमेरिका के कुछ मीडिया है उसके अनुसार वो यही कह रहे हैं कि जो रूस है, रूस की जो खुफिया एजेंसी है वो इस बीमारी को फैलाने के लिए या इस बीमारी से जुड़ी है। उनका मानना ये है कि रूस ने अपने जो सोनार सोनार वेपन है या सोनिक वेपन है उसके द्वारा जो है इस बीमारी को फैलाया है। चलिए इसके प्रमुख बिंदुओं को देख लेते हैं। तो प्रमुख बिंदुओं में ये कहा जा रहा है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि अमेरिका के मीडिया के अनुसार विदेशों में जो अमेरिका के दूतावास में रहने वाले जो अधिकारी हैं या राजनयिक जिन्हें कहा जाता है, उनमें जो बीमारी फैल रही है havana syndrome, उसके लिए जो रूस की सेना एजेंसी है उसको जो है जिम्मेदार माना जा रहा है। अब ये ऐसा क्यों कह रहे हैं अमेरिका वाल, अमेरिका की जो एजेंसी है, उनका ये मानना है कि यहाँ पर जो रा-, राजनयिक हैं उनको जो रूस ने एक ध्वनि या जिसे हम कहते हैं सोनिक वेपन बनाया है, जिसको ये टारगेट कर रहा है, जिसका निशाना बना रहा है हमारे अमेरिका के जो दूतावास के अधिकारी हैं उनको। परंतु रूस ने क्या कहा है, रूस अपने इन सभी आरोपों को नकार रहा है। रूस के जो प्रवक्ता हैं दिमित्री पेस्कोव, उनके अनुसार वो ये कह रहा है कि अमेरिका अभी तक कोई भी ऐसा सबूत पेश नहीं कर पाया है जिससे ये साबित हो कि रूस ऐसा कुछ कर रहा है। तो चलिए आगे देखते हैं कि havana syndrome है क्या, जो ये बीमारी है, रहस्यमय बीमारी इसे क्यों कहा जा रहा है। तो देखो, havana syndrome एक रहस्यमय बीमारी है जिसको सबसे पहली बार कहाँ पर देखा गया था, तो वर्ष 2016 में जो क्यूबा है, क्यूबा की जो राजधानी है हवाना, वहाँ पर सबसे पहले जो अमेरिका का दूतावास है वहाँ के राजनयिकों में या वहाँ के अधिकारियों में सबसे पहले बार इसे देखा गया था।
और ये जो हमारा हवाना है, इसीलिए इसको जो नाम दिया गया हवाना नाम दिया गया। दूसरा जो यहाँ पे लिखा गया है सिंड्रोम। सिंड्रोम क्यों लिखा गया है? क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि सिंड्रोम कोई अनोखी चिकित्सीय स्थिति नहीं है, बल्कि एक लक्षणों का समूह है जो आमतौर पर एक साथ अनुभव किया जाता है। यानी कि एक बहुत सारे लक्षण अगर कहीं पे किसी इंसान में एक साथ देखने को मिले तो उसे कहा जाता है सिंड्रोम। इसलिए इसे कहा गया हवाना सिंड्रोम, क्योंकि इस बीमारी में बहुत सारी जो लक्षण हैं एक साथ देखने को मिल रहे थे। तो देखिए यहाँ पर देखिए एक रात क्या हुआ, अमेरिका के जो दूतावास के अधिकारी थे वो अपने जो वहाँ पर उनको रहने की जगह प्रोवाइड की गई थी वहाँ पर अपने घरों में सो रहे थे। और सोते सोते अचानक से क्या हुआ, बाहर कोई शोर नहीं, किसी तरीके की कोई आवाज़ नहीं, और उन्हें बहुत ज़ोरों से अपने कानों में जो है अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगी, बहुत तेज़ उन्हें आवाज़ें सुनाई देने लगी। उन्होंने अपने कानों को हाथों से बंद भी करा, बट उसका भी कोई असर नहीं हुआ, वो आवाज़ें उन्हें जो है कंटिन्यू सुनाई दे रही थी और उसकी वजह से उन्हें अपना जो सर है वो बहुत भारी भारी लगने लगा। ऐसा लगने लगा कि उनके सर पर कोई भारी सी चीज़ रख दी गई है। तो ये सब उनके साथ हुआ। उसके बाद उन्होंने बाद में आके बताया तो इस बीमारी के बारे में पता किया गया। फिर धीरे धीरे इस बीमारी के और लक्षण सामने आए। क्या देखा गया कि इस बीमारी में जो है शोर तो सुनाई देता ही है, साथ साथ क्या होता है कि उल्टी आने लगती है लोगों को, चक्कर आने लगते हैं, बहुत ज़्यादा जो है सर में दर्द होने लगता है। और साथ ही साथ इसके कारण से कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारे मेमोरी लॉस और जो हमारा संतुलन संबंधी जो समस्याएं हैं वो भी इंसान में देखने को मिलती हैं। संतुलन संबंधी समस्याएं मीन्स अगर आप चल रहे हैं तो आप प्रॉपरली नहीं, आपकी तबीयत सही है, सब कुछ सही है, लेकिन आप प्रॉपर चल नहीं पाएंगे, आपका बैलेंस ख़राब हो जाएगा, आप इधर उधर गिरने लगेंगे। तो ये सारी जो परेशानियां हैं, ये सारे लक्षण जो हैं उसमें व्यक्तियों में देखे गए जिनमें ये बीमारी हुई। अब देखिए यहाँ पर हम आपको ये बता दें, एक मैप के माध्यम से हम आपको ये बताएं कि जो क्यूबा है उसकी जो लोकेशन क्या है मैप में। ये देखो, ये हमारा यूएसए है, यहाँ यूएसए का फ्लोरिडा है और यहाँ इसके जस्ट साउथ में हमारा जो है क्यूबा है और यहाँ पर इसकी जो राजधानी है उसका नाम है हवाना, जहाँ पर ये बीमारी सबसे पहली बार देखी गई थी। इस अगर बात करें, क्योंकि अभी ये न्यूज़ में बना हुआ है तो आपसे इसके ज्योग्राफी के रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो क्यूबा कहाँ पर है? क्यूबा जो है इधर इसके जो वेस्ट में है वो गल्फ ऑफ मैक्सिको है। अगर आप बात करें इसके नॉर्थ की तो यहाँ पर पूरा जो है अटलांटिक महासागर है। साउथ में इसके जो है सेंट्रल अमेरिका है जिसमें पनामा सिटी वगैरह आते हैं। नॉर्थ में इसके जो है क्या है फ्लोरिडा प्रायद्वीप है, या हम कह सकते हैं कि यहाँ पर पूरा जो है अटलांटिक महासागर के बीच में ये जो है एक क्यूबा एक छोटा सा टापू है या द्वीप है। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। यहाँ पे हमने क्यूबा की जो है पूरी ज्योग्राफिकल आपको बता दिया, दिखा दिया। यहाँ इस मैप को जो है जूम करके दिखाया गया है कि क्यूबा ये रहा, ये इसकी राजधानी है। इधर ये आपको फ्लोरिडा दिखाया गया है, नीचे आपका जो है सेंट्रल अमेरिका है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं। तो हुआ क्या था, जब ये सारी चीज़ें सामने आई तो जो हमारा अमेरिका का जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसने नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस में ये कहा कि आप इस पे रिसर्च कीजिए और इसके बारे में पता लगाइए। तो वहाँ पर तकरीबन 19 जो एक्सपर्ट्स थे, 19 एक्सपर्ट्स ने 40 जो एम्प्लॉय थे अमेरिका के गवर्नमेंट एम्प्लॉय, उन पे अपना शोध करा, उन पे अध्ययन करा और उन्होंने ये बताया कि ये किसकी वजह से हो रहा है। ये स्पंदित रेडियो फ्रिक्वेंसी की वजह से हो रहा है, यानी कि पल्स रेडियो फ्रिक्वेंसी की वजह से हो रहा है या निर्देशित माइक्रोवेव विकिरण की वजह से हो रहा है। तो ये माना गया कि हो सकता है कोई इंटेंशनली ऐसा कर रहा हो कि माइक्रोवेव्स वहाँ पर छोड़ रहा हो। क्यों? क्योंकि उस टाइम पर जो है क्यूबा और अमेरिका के संबंध इतने अच्छे नहीं थे और लोग ये चाहते थे कि इनके संबंध जो है अच्छे ना हो और ऐसे ही बने रहें। तो हो सकता है किसी ने ये इंटेंशनली करा हो, क्यूबा के ही स्पेशल उसने जगह को चुना हो। पर अभी तक इसके बारे में किसी भी तरह की कोई ठोस सबूत नहीं मिले हैं, किसी भी तरीके का अभी कोई प्रमाणिकता नहीं है कि ऐसा हुआ होगा, ऐसा सिर्फ अनुमान है। कुछ अध्ययनों अध्ययनों के अनुसार ऐसा कहा जाता है कि हवाना जो सिंड्रोम है ये मनोवैज्ञानिक या एक मानसिक बीमारी है। मानसिक बीमारी के रूप में उससे देखते हैं, जिसमें जो वहाँ पे डॉक्टर्स हैं या साइंटिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि हो सकता है ये किसी तरीके का साइकोलॉजिकल सिंड्रोम हो या कोई वायरल इन्वॉल्व हुआ हो ब्रेन में, या हो सकता है कोई सडन उन्हें शॉक लगा हो जिसकी वजह से ऐसा हुआ हो, या उनके ब्रेन में जो है ऑक्सीजन की मात्रा कम हो गई हो, किसी भी रीज़न से वो हो सकता है, आसपास के एनवायरनमेंट की वजह से या कहीं भीड़ में वो हो रहे हों जिसकी वजह से उनके ब्रेन में जो है ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाए, या फिर कोई मेंटल स्ट्रेस उन्हें रहा हो। तो इन सब वजहों के चलते हो सकता है कि उन्हें जो है मनोवैज्ञानिक बीमारी के रूप में वो ये देख रहे हैं कि हो सकता है ये ये जो सारे लक्षण हैं उनमें दिखाई दे रहे हों। अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि किसी दूसरे देश में युद्धाघात की संभावना के साथ साथ जो जीवन की अनिश्चितता के डर और तनाव इस मनोवैज्ञानिक लक्षण को उत्पन्न करने के कारण हो सकते हैं। जैसा कि हमने इन्होंने अभी मैंने आपको बताया कि पांच कारण बताए और साथ ही साथ में ये डर भी हो सकता है कि अनिश्चितता का डर हो या कोई तनाव हो जिसकी वजह से ऐसे जो मनोवैज्ञानिक लक्षण हैं वहाँ के दूतावास के अधिकारियों में उत्पन्न हो रहे हों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। तो जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि हवाना जो सिंड्रोम है उसके रोगियों के लिए अभी तक कोई उपचार का कोई विशिष्ट पद्धति या कोई विशिष्ट मेडिसिन अभी तक नहीं बनी है।
किया क्या जा रहा है कि उनके जो लक्षण हैं उनके आधार पर उन्हें जो है दवाई, उन्हें जो है उपचार भी नहीं, उन्हें व्यायाम बताए जा रहे हैं। देखिए यहाँ पे आपको बताया गया है कि जिन रोगियों का जो है संतुलन खराब हो गया है या जिनमें संज्ञानात्मक सुधार नहीं हो रहा है तो उनके लिए उन्हें क्या बताया गया है कि आप तंत्रिका संबंधी व्यायाम कीजिए या संज्ञानात्मक व्यायाम कीजिए, या जो हमारे ब्रेन को, जिसे हम बोलते हैं ना मेडिटेशन, अगर किसी को ब्रेन संबंधी कोई दिक्कत हो रही है तो उसे क्या कहा जा रहा है कि आप मेडिटेशन कीजिए, मस्तिष्क प्रशिक्षण अभ्यास कीजिए, ये सारी चीज़ें करने को बोला जा रहा है। अब देखिए ये जो है अमेरिका के जो भी दूतावास में लोग रह रहे हैं अलग अलग जगह के, और भी जगहों पे ये सारे केस सामने आए थे, अलग अलग और भी क्यूबा के बाद जो और भी कंट्रियां थी वहाँ के दूतावास में भी इसके लक्षण मिले थे। साथ ही साथ आपको बता दें कि वर्ष 2021 में जो है भारत में भी इस तरीके का एक मामला सामने आया था और दिल्ली में जो एक हमारी अमेरिका की खुफिया एजेंसीज हैं उनके एक अधिकारी में ये मामला देखने को मिला था। उसके बाद अब तक कोई भी मामला इस तरीके का सामने नहीं आया है। पर एक बात यहाँ पर आपको और बताना चाहूँगी मैं कि अभी हाल ही में क्या हुआ है, बेंगलोर में एक व्यक्ति ने क्या करा है, कर्नाटक के हाई कोर्ट में ये मांग करी है, एक याचिका दायर करी है जिसमें उसने ये मांग करी है कि हाई फ्रिक्वेंसी माइक्रोवेव ट्रांसमिशन की जो है जांच की जानी चाहिए कि भारत में ये जो वेव्स हैं ये कितनी ज़्यादा फैल रही हैं, क्योंकि हम जो मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं उससे भी जो है माइक्रोवेव्स का जो है ट्रांसमिशन होता है, लेकिन वो बहुत कम होता है, उसकी फ्रिक्वेंसी बहुत कम होती है, उसकी पावर बहुत कम होती है, वो इतना ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाती। पर वहाँ पे उस व्यक्ति ने ये याचिका दायर करके इसकी मांग करी है कि हाई फ्रिक्वेंसी की माइक्रोवेव का जो ट्रांसमिशन है उसकी हमें जांच करनी चाहिए। तो केंद्र सरकार ने इस पर क्या रिएक्शन लिया है, केंद्र सरकार ने हाई कोर्ट में कहा है कि हम जो है इसकी जांच अब स्टार्ट की जाएगी और भारत में भी इसके इससे रिलेटेड जो भी जांचें होती हैं माइक्रोवेव ट्रांसमिशन की वो करना अब जो है भारत स्टार्ट करेगा। तो चलिए आज की संभावित प्रश्न को देख लेते हैं। प्रश्न क्या है, havana syndrome के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन आपसे कह रहा है यह एक रहस्यमय बीमारी है जिसके लक्षण पहली बार वर्ष 2016 में क्यूबा के हवाना अमेरिकी दूतावास के राजनयिकों में देखे गए थे। दूसरा कथन आपसे कह रहा है इसमें उपचार हेतु कोई विशिष्ट पद्धति उपलब्ध नहीं है। तीसरा आपसे कह रहा है भारत में इससे संबंधित कोई भी मामला अभी तक सामने नहीं आया है। तो इसमें जो है पहला और दूसरा कथन आपका सही है, लेकिन तीसरा जो है कथन गलत हो जाएगा क्योंकि एक मामला जो है भारत में सामने आ चुका है वर्ष 2021 के बाद अब तक वर्ष 2024 हमारा चल रहा है, अब तक इसका कोई मामला भारत में सामने नहीं आया है। तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। अगली वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ, एक नए टॉपिक पे हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए हमारी वीडियो को देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।